पहले वामाक्षी से जुड़ते हैं, वामाक्षी से बातचीत करते हैं, उनसे समझते हैं कि आज मिड कैप में टॉप परफॉर्मिंग स्टॉक कौन से नजर आ रहे हैं। गुड आफ्टरनून वामाक्षी, बताएं।
गुड आफ्टरनून मानसी। पहले तो हम Nifty Midcap इंडेक्स के बारे में बात करते हैं तो Nifty Midcap ने दिन के निचले स्तर से करीब 0.5 परसेंट की रिकवरी दिखाई है। Nifty FMCG, realty, consumer durables और निफ्टी मेटल जैसे सब सेक्टोरल इंडाइसेस हैं, उन्होंने भी करीब वन परसेंट की रिकवरी दिखाई है दिन के निचले स्तर से। शुरुआत करते हैं हम कुछ टॉप गेनर्स से, तो Dilip Buildcon टॉप गेनर है। यहाँ पे कंपनी एक एल वन बिडर की तरह इमर्ज हुआ है जीएमआरसी के फ्लोटर जो टेंडर फ्लोट किया था उसके, और ये जो प्रोजेक्ट है उसका टोटल कॉस्ट रहेगा करीब 702 करोड़। IDFC First Bank पर भी फोकस करिएगा। Q1 के अपडेट के बाद स्टॉक में अच्छी तेजी नजर आ रही है। कंपनी का कहना है कि एसेट क्वालिटी पैरामीटर्स और कलेक्शन एफिशिएंसी में सुधार आई है। Lux Industries पर भी फोकस करिएगा। चार दिन की गिरावट के बाद स्टॉक आज अच्छे ते, हरे निशान में नजर आ रहा है। Linde India पर फोकस करिएगा, यहाँ पे लगातार दूसरे तेजी नजर आ रही है। और आखिर में फोकस करिएगा जुबिलेंट इंग्रेविया का, चार दिन की गिरावट के बाद स्टॉक हरे निशान में नजर आता हुआ न, हमें दिख रहा है। इसके बाद हम फोकस करते हैं कुछ टॉप लूजर्स पर, तो TVS Motors ये लिस्ट को टॉप करता है। अनुमान से हल्के कमजोर नंबर आए हैं और कंपनी का कहना है कि सेमीकंडक्टर की दिक्कतों से प्रीमियम टू व्हीलर्स की प्रोडक्शन और सेल्स पर असर होता हुआ नजर आ रहा है। एप्टस वैल्यू हाउसिंग पर भी फोकस करिएगा। दो दिन की तेजी के बाद स्टॉक आज लाल निशान में नजर आ रहा है। IRB Infra हल्की सी तेजी के बाद आज स्टॉक में गिरावट नजर आ रही है। ऑयल इंडिया लगातार तीसरे दिन की गिरावट ये स्टॉक में नजर आ रही है। आपको याद ही होगा कि भारत ने लोकल ऑयल आउटपुट पर विंडफॉल टैक्स जाहिर किया था फ्राइडे को, और तब से स्टॉक में भारी गिरावट जारी है। ऑल कार्गो लॉजिस्टिक्स भी फोकस में है। फ्राइडे की तेजी के बाद स्टॉक लाल लाल निशान में नजर आ रहा है। आ, बात करते हैं कुछ स्पेसिफिक थीम्स की, तो पेपर स्टॉक्स आज बजिंग है। JK paper, Seshasayee paper, Emami paper, Andhra paper जैसे सारे स्टॉक्स आज अच्छी तेजी के साथ ट्रेड करते हुए नजर आ रहे हैं। फर्टिलाइजर स्टॉक्स की बात करें तो यहाँ पे भी हमें अच्छी तेजी नजर दिखाई नजर आ रही है। Paradeep phosphates, FACT, NFL, RCF, G GSFC जैसे नाम आज अच्छी तेजी के साथ ट्रेड करते हुए नजर आ रहे हैं।
ओके, तो चलिए यहाँ पर ये सारे के सारे ट्रेंडिंग स्टॉक्स हैं जिस पर हमारी हमारा फोकस रहेगा, लेकिन हमारे साथ नीरव भी जुड़े हैं, उनका स्वागत करते हैं। और चलिए अब वक्त हो चला है दमदार ट्रेड्स उनकी तरफ से जानने का। चलिए तो निफ्टी तीन घंटे का ट्रेड नीरव से सीधा समझते हैं। नीरव गुड आफ्टरनून, स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। बाजार में फिलहाल जो ट्रेंड नजर आ रहा है, मिड कैप परफॉर्म कर रहे हैं, स्मॉल कैप में भी स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन जरूर है, लेकिन बाजार की चाल इंडेक्स स्पेसिफिक आपको आज कैसी लग रही है?
गुड आफ्टरनून मानसी। देखिए ओवरऑल अगर देखें तो यही हो रहा है पिछले कुछ दिनों में आ, जो चाल 12 बजे तक होती है बिल्कुल ही विपरीत चाल 12 से साढ़े तीन के पास हो रही है निफ्टी की। अब निफ्टी ऊपर आई है, दिन के you know high high के पास में आ गई है। आ, मगर और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, अपने एक रेजिस्टेंस के पास भी आ गई है पंद्रह आठ सौ के। तो ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे रेजिस्टेंस खा सकता है और पॉसिबिलिटी है कि यहाँ से थोड़ा बहुत रिवर्सल हो सकता है और you know closing होते होते वापस निफ्टी फिफ्टीन सेवन हंड्रेड के पास में आ सकता है। तो मेरी राय ये रहेगी कि अगर आपने you know start of the दिन में कुछ लिया हो, बाय किया हो, तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग जरूर करें। ये इंट्राडे प्लेयर्स के लिए है और वेट करें वापस नीचे में फिफ्टीन सेवन हंड्रेड और आने के, उसके बाद वापस you know buying के ट्रेड बनाए। यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि थोड़ी बहुत सेलिंग आ सकती है। सिमिलरली बैंक निफ्टी में भी थर्टी थ्री एट फिफ्टी और थर्टी फोर थाउजेंड ये इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंसेस है और यही resistances you know bank Nifty पिछली बार भी नीचे आई थी, तो इस बार भी ऐसा लग रहा है कि थोड़ी बहुत you know selling pressure यहाँ पे आ सकती है।
तो सेलिंग प्रेशर इनफैक्ट एक बेहद इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन नीरव की तरफ से आता हुआ दिख रहा है कि बाजार की चाल फर्स्ट हाफ में जो दिखती है उसकी बिल्कुल विपरीत सेकंड हाफ में होती हुई नजर आ जाती है। अब देखना होगा बचे हुए जो तीन घंटे हैं उसमें किस तरह से मार्केट से रिएक्ट करते हुए दिखते हैं। स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन तो है ही और नीरव से उनकी टॉपिक्स भी जानेंगे, लेकिन इस बीच एक बार खबरें भी समझ लेते हैं। वामाक्षी, आपकी तरफ से कोई न्यूज़ बेस्ड इम्पैक्ट है जो कि फोकस में है मिड कैप स्पेस में?
वेल, शुरुआत करते हैं हम एंजल वन से। तो यहाँ पे कंपनी का मंथली अपडेट आता हुआ नजर आ रहा है। क्लाइंट बेस करीब 3.1 परसेंट मंथ ऑन मंथ से बढ़ा है। ग्रॉस क्लाइंट एक्विजिशंस हालांकि 27.6 परसेंट से गिरे हैं। रिटेल टर्नओवर मार्केट शेयर की बात करें तो यहाँ पे भी कंपनी ने अच्छी ग्रोथ दिखाई है। 136 बेसिस पॉइंट से मंथ ऑन मंथ ग्रो हुई है। 19.9 था उनका मार्केट शेयर और अब अब वो बढ़कर हो गया है 21.2 परसेंट। इसी के चलते आप देख सकते हैं कि स्टॉक में अच्छी तेज़ी नज़र आ रही है। ए यू एस एफ पी पर फोकस करेगा। यहाँ पे क्यू वन अपडेट आता हुआ नजर आया हमें। Total deposits four percent quarter on quarter से बढ़े हैं। कासा रेशियो में भी सुधार आया है, थर्टी सेवन परसेंट था पिछले तिमाही में और अब वो बढ़कर हो गया है थर्टी नाइन परसेंट। हालांकि अगर हम डिसबर्समेंट्स को देखें तो डिसबर्समेंट्स में हमें डबल डिजिट डिक्लाइन नज़र आया है और स्टॉक आज इनफैक्ट लाल निशान में नज़र आ रहा है क्योंकि स्ट्रीट इससे बेटर ग्रोथ एक्सपेक्ट कर रहा था। आखिर में फोकस करिएगा एफएल इंडिया पर। आ, कंपनी ने चार एडिशनल डायरेक्टर्स को अपॉइंट किया है उनकी बोर्ड स्ट्रक्चर को और मजबूत करने के लिए और इसी के चलते एफएल के बोर्ड में अब दस डायरेक्टर शामिल होंगे और इसी के चलते आप देख सकते हैं कि एफएल आज एक प्रतिशत की तेजी के साथ ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है।
वामाक्षी, शुक्रिया ये सारी की सारी खबरें हमें बताने के लिए। तो क्लियरली तीन स्टॉक्स हैं जो कि खबरों के दम पर फोकस में है। एंजल वन जिसका मंथली अपडेट आता हुआ नजर आ रहा है, इसके अलावा ए।
स्मॉल फाइनेंस बैंक, यहाँ पर भी इनके डिपॉजिट्स जो हैं उसमें बढ़त करीब चार परसेंट की तिमाही आधार पर देखने को मिली है। साथ ही एफएल इंडिया के स्टॉक में भी आप पॉजिटिव अपमूव देख रहे हैं क्योंकि कंपनी ने अपने मैनेजमेंट में कुछ बदलाव है उसका ऐलान किया है। करीब एक डेढ़ परसेंट की अपमूव यहाँ पर। Angel One, AU Small Finance Bank, Affle India जैसे स्टॉक्स, नीरव इन स्टॉक्स में कहीं आपके अगर कोई रडार पर हो या इनमें से कोई स्टॉक आप पिक कर इस पर अपनी राय देना चाहें।
देखिए, ओवरऑल अगर स्ट्रक्चर देखें तो तीनों का ही structure you know weekly perspective से थोड़ा सा वीक है, मगर एक ब्रेकडाउन जिसे बोला जाता है तो ब्रेकडाउन आया है एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक में। एयू बैंक एक तो एफएनओ में भी है और इसका फ्यूचर भी है, तो इसे बेचा जा सकता है मेरे हिसाब से। यहाँ पे ये जो स्टॉक है नीचे में 520 से 515 के जो लेवल्स हैं वहां तक आ सकता है, ऐसा लग रहा है मुझे। एक ब्रेकडाउन, बड़ा breakdown on the weekly charts आया हुआ है, तो इसे बेच के चले। 580 का आप स्टॉप लॉस लगाएं और नीचे में अराउंड 520 के पास में आता है, वहां पे आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। बाकी दोनों में बाइंग अवॉइड करें। मेरे हिसाब से अभी भी you know breakout दोनों ही स्टॉक में नहीं आए हैं, शायद थोड़ा दिन और कंसोलिडेशन जारी रहेगा, वॉल्यूम्स बिल्टअप होगा और उसके बाद प्रॉबेबली ये दोनों स्टॉक्स चलेंगे। तो at this point of time एक ही ट्रेड है एयू बैंक में, वो भी शॉर्ट साइड का।
ठीक है, तो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक में बिकवाली करके चल सकते हैं और एंजल वन में भी आपको राय दे दी गई है। चलिए अब आगे बढ़।